Welcome to Abhiyanta maths. Abhiyanta maths में आपका स्वागत है। आज हम लोग class tenth CBSE Bihar board और अदर स्टेट बोर्ड के लिए वीवीआई सवालों को हम लोग देखेंगे, कंसेप्ट के साथ सीखेंगे, ठीक है। इस वीडियो को आप लोग बार बार देखिए, ठीक है। इससे क्या होगा, आपका I Q check होगा और कंसेप्ट भी क्लियर होगा, ठीक है ना। और जो लोग चैनल पे नए हैं वो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें ताकि न्यू अपडेट सबसे पहले आपको मिले। चलिए हम लोग सवालों से रूबरू होते हैं, ठीक है। बाईलिंगुअल होगा, ठीक है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में देखेंगे हम लोग। चलिए देखते हैं। करा ये four x one x two x three twenty eight are in A P, then x three का वैल्यू पूछा गया कितना होगा, ठीक है। करा यदि four x one x two x three twenty eight समांतर श्रेणी यानी A.P. में है तो एक्स थ्री का वैल्यू कितना होगा, ऑप्शन दिया गया है चार, ठीक है। चलिए हम लोग इसको कैसे बनाएंगे थोड़ा सा ध्यान से देखिए। कह रहा है कि ये जो दिया गया है यहाँ पे ए इक्वल टू कितना है, फोर है, अच्छे से समझिएगा, ठीक है। और टोटल टर्म देखिए कितना है, one two three four five, total term कितना है फाइव। कहने का मतलब कि टी फाइव जो दिया गया है T five equal to twenty eight है, ठीक है ना। टी फाइव कहने का मतलब A plus four D, A plus four D का वैल्यू कितना है ट्वेंटी एट है, ठीक है। ए का वैल्यू पुट करिए, क्या करिए, ए का वैल्यू पुट करिए, ए का वैल्यू कितना फोर पुट करिए, four plus four D equal to twenty eight, clear. अब फोर को आर एच एस में ले जाइए तो क्या हो जाएगा, four D equal to twenty eight minus four हो जाएगा, ट्वेंटी एट माइनस फोर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए फोर डी इक्वल टू कितना आ रहा था, four D equal to twenty eight minus four है ना, यानी four D equal to twenty four, यानी डी इक्वल टू कितना आ गया, बोलिए, डी इक्वल टू आ जाएगा, डिवाइड करिए फोर से तो सिक्स आ गया, डी कितना आ गया सिक्स आ गया। ए पता है आपको, ए कितना है फोर है, ठीक है, ए कितना है फोर। आगे देखिए अब हम लोग क्या करेंगे, ध्यान दीजिए थोड़ा सा। ए और डी पता हो गया हम लोग को, ए और डी क्या हो गया पता हो गया, ठीक है। अब हम लोग को निकालना है, कह रहा है एक्स थ्री, एक्स थ्री बोले तो टी फोर, कितना निकालना है हम लोग का वैल्यू टी फोर निकालना है, ठीक। कितना निकालना है टी फोर, समझिए टी फोर क्या होता है ए प्लस थ्री डी, हम लोग निकाल लिए हैं। ए का वैल्यू कितना है फोर प्लस थ्री डी का वैल्यू कितना आ रहा था सिक्स, तो सिक्स थ्री जाए एटीन और फोर कितना हो जाएगा, जोड़ दीजिए एटीन और फोर ट्वेंटी टू, ठीक है। C is the right option.
चलिए इसी तरह से एक और अच्छे से सवाल देखते हैं हम लोग, ठीक है। कह रहा है which term of the A P seventy two sixty three fifty four is zero, ठीक है, ऑप्शन दिया गया है चार, इसमें भी। कह रहा है समांतर श्रेणी बहत्तर तिरसठ चौवन डॉट डॉट का कौन सा पद शून्य होगा, ठीक है, which term of the A P zero. मान लीजिए कि एन एथ टर्म जीरो है, ठीक है, tn बराबर क्या मान लेंगे, जीरो। अब ये देखिए कितना हो गया, tn का value A plus N minus one into D, ठीक है। एन निकालना है हम लोग को, क्या निकालना है, एन निकालना है, ठीक है। ए का वैल्यू रखिए seventy two plus N minus one, D का वैल्यू सिक्सटी थ्री में से सेवेंटी टू को घटाइए, सिक्सटी थ्री में से सेवेंटी टू को घटाइए, ठीक है। क्या करेंगे हम लोग, तो सेवेंटी टू में से सिक्सटी थ्री को घटाते हैं, बारह में से तीन गया नौ आ गया, ठीक है, यानी माइनस नाइन हो गया। डी का वैल्यू कितना हो गया, माइनस नाइन, ठीक है, इक्वल टू जीरो। अब इस इक्वेशन को सोल्व करेंगे हम लोग, क्या करेंगे, सोल्व करेंगे तो उधर जाके क्या हो जाएगा, ये माइनस में सेवेंटी टू हो जाएगा, क्या हो जाएगा, एन माइनस वन, बातों पे गौर करिएगा, my into minus nine equal to minus seventy two हो गया, कितना हो गया, माइनस सेवेंटी टू, ठीक है। आगे देखते हैं, यानी क्या आ गया था, N minus one equal to minus seventy two by क्या हो जाएगा, माइनस नाइन, ये उधर चल गया, माइनस माइनस मर गया, नाइन एट जा सेवेंटी टू, ठीक है, यानी एन बराबर हो गया क्या, एट प्लस वन, बोले तो एन इक्वल टू नाइन। इस तरह से ऑप्शन बी करेक्ट है, कौन सा, ऑप्शन बी करेक्ट है, ठीक है, कि A.P का नौवां पद जीरो होगा, ठीक है। Thanks for watching my video. अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करिएगा, ठीक है। Once again thank you guys.